वी का स्टार्ट होता है थ्री नेट विले टाउन को दिखाते हुए ये पूरा टाउन प्लास्टिक के चीजों से बने हुई थी यहाँ पर एक भी पेड नहीं थे और नहीं तालाब थे पर फिर भी यहाँ के लोग बहुत ही खुश थे कि यहाँ के मेर उन सब को वो सारी से खुश थे क्योंकि उनके घर के आस पास जो भी प्लास्टिक के पेड थे उन्हें वो कभी भी अपने हिसाब से कस्टमाइज करवा सकते थे और तो और रियल पेड ना होने के वज़े से उन्हें उनका ख्याल भी नहीं रखना पड़ता था प्लास्टिक के ट्री होने के ते भी नीचे नहीं गिरते थे इससे पूरा टाउन किलियन रहता था अगली सीन में हम एक बच्चे टैट को देखते हैं जोकि ओडरी नाम के लड़की के घर के सामने रुखता है और उसके घर में जान बुचकर अपनी प्लेन गिरा देता है दरसल टैट ओडरी को काफी प दिखाती है जोकि उसने खुद ने बनाये थे टैट ने पहली बार ऐसे रंग भी रंगी ट्रीज को देखा था और बताती है कि यह तस्विर असली पेड के हैं वो बातों ही बातों में उसे यह भी बताती है कि वह अपने जीवन में एक असली पेड को देखना चाती है और कोई आदमी उसके लिए असली पेड लेकर आएगा तो वो उसे तुरंती शादी कर लेगी तोकि उसे पेड बहुत ही पसंद थे और वो असली पेड को मैसूस करना चाहती थी यह सुनका टैट डिसाइड करता है कि वो और्डरी के लिए एक असली पेड लेकर आएगा अब जब टैड अपने घर बापस आता है तो वो अपनी मॉम से एक असली पेड के बारे में पूसता है लेकिन उसकी मॉम इन चीजों से उसे दोर रहने के लिए कहती है क्योंकि उन्हें गंदे से लकडी की टुकडी की कोई जरूरत नहीं थी और उनके पास एडवांस पेड पहले से मौजूद थे इसमें बहुत सारे फिचर्स अवल लेबल थी टैड की बाते सुनकर उसके ग्रैंड मा उसे बताती है कि उसे भी पेड बहुत ही पसंदे और अगर उसे एक रियल पेड चाहिए तो उसे वनसलर के पास जाना होगा क्योंकि वहीं एक ऐसा आत्म जाने के लिए टाउन के सबसे उचे दिवार के पास चला जाता है जो कि मेठल से बनी हुई थी यह ने इस पूरे टाउन को ऐसे ही दिवार से घेर रखा था ताकि कोई भी टाउन को छोड़के बाहर ना जा सके टैड जब बटन प्रेस करता है तो वहां पे सीडिया बनने लगती हो उसी के जरिए वह उस दिवार से बहार आ जाता है जब वह बहार आता है तो वह देखता है कि चारों तरफ अंधेरा है तोर दूर तक कोई भी इंसान उसे लाएं कि어가र टैड सोचता है कि मेर हमेशों उनकी इस पर टेड उससे कहता है कि उसे जानना है कि आकिर से सारे पेड़ों को हुआ क्या है और वो कहां चले गए यह सुनकर ओंसलर हैरान हो जाता है क्योंकि टेड पहला ऐसा बच्चा था जिसे पेड़ की बारे में जानना था उसे उनकी परवा थी इसलिए ओंसलर अपनी जवानी की कहानी सुनाने लगता है यहां से इन सब चीजों की शिरुवात हुई थी जब वो जवान था तो वो एक invention करना चाता था अपना नाम रोशन करना चाता था इसलिए उसने अपना टाउन छोड़ दिया और एक ऐसी जगे पर आ गया जो की बहुत ही खूबसूरत था वहां पे तरह तरह रंग के पेड़ थे और अनों के प्राणी भी थे जो प्यारे थे और उनका दिल भी बहुत ही साफ था उसने अपनी invention के लिए वहां के पेड़ों को चुना वहां के एनिमल्स के साथ दोस्ती करने के लिए उसने उनको माशमेलो किलाए उनको बहुत ही पसंदाए और इन सब के बीच दोस्ती हो गई लेकिन जब वो बकताया जब उसने पहला पेड़ काटा और सभी एनिमल्स उससे डर गए क्योंकि ये जगे उनका घर था और वो उनकी जगे को तबहा कर रहा था वहां का मौसम बिगड गया और जोर जोर से बादल करचने लगे सी कटे हुए पेड़ से एक आत्मी निकला इसका नाम था लोरेक्स लोरेक्स ने ऑनसलर को वार्निंग दी कि वो यहाँ पर पेड़ो को नहीं काट सकता भी वो इस जंकल की रक्षा करता है और वो उससे पूछे बिना किसी भी चीज को नहीं काट सकता वो उसे चेतावनी देता है कि अगर सुरस ढलने तक वो यहाँ से नहीं गया उस पे कुदरत कहर बरसाएगी उससे शरापित किया जाएगा लेकिन ओनसलर ने उसकी चेतावनी को नजर अंदाज कर दिया तभी कहानी प्रेजेंट में आ जाता है और ओनसलर टैट से कहता है कि बाकी कहानी सुनने के लिए उसे कल आना होगा लेकिन टैट को पूरी कहानी आज ही सुनने थी क्योंकि ये जगे बहुत ही बदबुदार था और वो इस जगे में बापस नहीं आना चाता था ये सुनकर आनसलर कहता है तो तुम में बो बात नहीं है और ये कहकर वो अंदर चला जाता है ये टैट बाहर से अफसोस करता है और कहता है कि मैं कल जरूर आउंगा अगली दिन टैट एक सपने में होता है इसमें वो और्टरी के जनम दिन पर उसे एक पेड़ गिफ्ट कर रहा था लेकिन जल्दी ही वो अपने सपने से बाहर आ जाता है और वो आगे की कहानी जानने के लिए फिर से ओंसलर से मिलने जाने लगता है लेकिन रास्ते पर मेर क लोग उसे पकड़ लेते हैं पता चल चुका था कि टैट एक बार टाउन से बाहर जा चुका है तो कि टाउन में हर तरफ कैमरास लगे हुए थे मेर टैट को समझाता है कि उसे टाउन से बाहर नहीं जाना चाहिए और अगर वो फिर भी यहां से जाने की कोशिश करता है तो उनको जल्दी ही पता चल जाएगा जो उसके और उसके परिवार के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा एक एक मेर वहां से चला जाता है रसल मेर यह बिल्कुल नहीं चाहता था कि लोगों को बाहर के बारे में पता चले और नहीं पेड के बारे में क्योंकि इससे उ पास तक किसी ने भी नहीं पैने थे और उसका ये काम लॉरेक्स और वहां के एनिमल्स को बिलकुल पसंद नहीं आया और वो नहीं चाहते थे कि आगे जाकर वो और भी पेर काटे इसलिए रात होते ही वो सभी ऑंसलर को उसके बैट समित एक नहर में भागते हैं सभी को लगत था जिसमें वो गिरने ही बाले थे लेकिन इससे पहले लॉरेक्स एक बड़ा सा स्टोन वहां पर फेकता है जिसे वो दोनों ही उचल कर जमीन पर आ गिरते हैं धरकत के बाद ऑंसलर उन सबसे नाराज हो जाता है क्योंकि उनकी इनरकत से उसकी जान जा सकती थी लॉरेक्स उसे समझाता है कि उनका ऐसा कोई भी इरादा नहीं था वो बस चाते थे कि वो यहां से चला जाए तो कि वो इस जगे को हाम कर रहा था आगे लॉरेक्स कहता है कि वो यहां पर रह सकता है लेकिन यहां पर रहने के कुछ नियम होंगे कि वो एक भी पेड़ को नहीं यह उंसलर्ण ने चीज सकाफ को बनाया था वो लेकर वो सीटी में आ जाता है ताकि वो उसे बेश सके लेकिन काफी कोशिश करने के बाद भी कोई भी सकाफ नहीं खरिता बात से वो दुखी होकर वो इसकाफ वही फेक कर फिर से जंगल आ जाता है उसका फेका हुआ इसकाफ एक लेडी के सिर पे गिरता है और वो इसकाफ उसे बहुत ही पसंद आता है दीरी दीरी उसकाफ को देखती हुए वहाँ पर लोग इखटा हो जाते हैं और सभी अपने लिए भी उसी रेशम का कपड़ा चाते थे लोगों को जब पता चलता है कि इसकाफ को ऑंसलर्ण ने वो बहुत ही खुश हो जाता है लेकिन इतने सारे लोगों का यहाँ पर आना लॉरिक्स को बिल्कुल पसंद नहीं आता आगे ओंसलर्ण इस्टोरी को रोग देता है और टैट से कल फिर से आने को कहता है तो ही टैट टाउन में फिर से आ जाता है अपनी ग्रेंड मा को और् करता है और ओंडरी को खुश करने के लिए वो असली पेड को ढून रहा है इसके बाद देखते कि ओंडरी जब अपने घर आती है तो बहुत ही हैरान हो जाती है कि उसने अपने घर के बाहर जो पेंटिंग्स बनाई थी वो सारे किसी ने मिटा दिये थे और ये का मेर का ही तो इसके लिए और आगे की स्टोरी सुनने के लिए फिर से सीटी से बाहर जाने लगता है लेकिन इस बार मेर ने बाहर जाने के सारे दरबाजे बंद कर दिये थे लेकिन फिर भी टेड नहीं रुखता वो अपनी बाई की मदद से एक उचे घर में आ जाता है तो इसे होकर उस दिवार को पार कर लेता है उसलर आगे की स्टोरी सुनाता है जैता है कि जब वो काफी मशूर हो गया और उसके पास बहुत सारे डिमांड्स आने लगे कि वो उसी रेशम को यूज़ करके उनकी लिए भी कपड़ा बनाए तो इसके लिए उसलर की फैमली भी बहाब बर लिया और उसलर की फैमली भी यही रहने लगी उसलर अपने वादे के मुताबिक पेड़ों को नहीं काटता था लेकिन वो पेड़ों की रेशम को थोड़ा थोड़ा निकालता था और उनी से कपड़ा बनाता था जिससे पेड़ों को भी कोई लुक्सान नहीं होता था लेक से ओंसलर के वरकर्स रोज पेड काटा करते थे ओंसलर उनी रेशम को यूज करके लोगों की डिमांड पूरी करने लगा वो एक ऐसे मुकाम पर पहुच गया जहापर उसके पास सबकुस था लेकिन इन सबसे लोगों की डिमांड और भी बढ़ती गई उसके कारण जंगल में तेजी से पेड काटे जाने लगे किन इन सबसे लोरेक्स बहुत ही परिशान था और वो इसकी लिव ऑंसलर से बात भी करता है कि उसने कहा था कि वह जंगल के कोई लुकसान नहीं पहुचा रहा था पर ओंसलर लोरेक्स की इन बातों पर ध्यान ही नहीं देता एक दिन वो आंसलर को एहसास होता है कि उसने बहुती बड़ी गलती कर दी। वेवल उसी के लालच के बज़े से ये जंगल पूरा कट चुका था। जिसके बाद उसके फैमली वाले भी उसके पैसे लेकर वहां से चले गए। वहीं लॉरेक्स और वहां के एनिमल्स भी जंगल का ऐसा हल देख से पहीं बहुत दुश्की थे आंसलर के सारय उस्फ जेंगल को चोड़ देते हैं वहां के औरके ये कहाने थैट को काफी बुरा लगता है तो आज तक उस ने कभी पीरियल पेड को नहीं देखा था इसके बाद वो टैड को एक बीच देता है जो कि आखरी बीच था और वो उससे कहता है कि वो बीच जाकर वो अपने टाउन में लगा ले कि बाकी लोग भी जान सके कि पेड कितने सुन्दर होते हैं और उसकी सजा भी तभी कम होगी जब ये गर में मेर आये हैं तो वो उस बीच को अपने रूम में चिपा कर नीचे आ जाता है कि मेर टैड से बीच मांगने लगता है लेकिन टैड कहता है कि उसके पास कोई भी बीच नहीं है इसके बाद मेर को और भी गुस्सा आ जाता है वो अपने गार से इस घर की तलाशी लेने थी वो उस बीच को ढूंते हुए नीचे आता है और देखता है कि वो बीच तो ग्रेड मा के हाथों में थी और उसमें से एक छोटा सा पोधा भी बाहर आ गया था जो दिखने में बहुत ही सुन्दर लग रहा था डॉड ओडरी को भी अपने घर पर पुला लेता है और उस प जम्मी बनाती है उसे अपने कार में रखकर निकल जाती है इसलिए वो उनको फॉलू करने लगते हैं वहीं दूसरी तरफ वो तीनों में पार्क के लिए निकलते हैं ताकि वो उस नन्ने से पौधे को बहां पर लगा सके लेकिन टाउन में लगे हुए कैमरास के वज़े से मेर को ये बात जल्दी पता चल जाती है कि टैट वो बीच लेकर पाक की तरफ जा रहा है और मेर ऐसा नहीं होने दे सकता था इसलिए वो अपने गाट के साथ टैट का पीछा करने लगता है वो बीच को हासिल कर लेता है लेकिन आकिर में ग्रेंड मा अपनी छड़ी की से बीच को फिर से असल कर लेती है जहाँ पर वो मेर के स्टेचु को तोड़ देते हैं जिससे जमीन पे लगा हुआ प्लास्टिक के गास उकड़ जाती है और असली मिट्टे दिखाई देने लगती है अब धीरे धीरे वो पर भीड़ भी इखटा हो चुके थी और वो उनकी दिबारों को गिरा देता है जब सभी लोग बाहर की तरफ देखते हैं तो सभी एरान हो जाते हैं क्योंकि बाहर की जमीन हर तरफ से बेजान थी उन सभी को एसास होता है कि सिरफ आर्टिफिशल लाइब से वो हमेशा के लिए खुश नहीं रहे पाएंगे और अगर उन्हें अच्छा जेवन जेना है तो उन्हें पेड उगाने होंगे अब मेर की सच्चा इस सब के सामने आ गई थी कि सिरफ वो अपने फाइदे के लिए पेड नहीं उगने देता था इसलिए उसका गाड़ी उस पर एक एडवांस फैन लगा कर उसे दूर बेज देता है इ इतनी हरियाली और पोडों को देखकर बहुत ही खुश होता है वो बी अब इन पोडों का पहले जैसा कर दिया था इसी की साद है मूविय हैँ पर खत्म होती है